दोस्तों आपने ये कहावत तो सुनी होगी ना बाप बड़ा ना भाईया सबसे बड़ा रुपईया लेकिन दुबई के क्राउन प्रिंस फजा इस बात से अलग है ये अपने पैसों को एहमेद नहीं देते ये अपनी जिन्दगी को अपने तरीके से जीने की कोशिश करते है और अपने लाइफ इस्टेल को इंस्टेग्राम पर पूस्ट भी करते रहते हैं उनके इंस्टेग्राम पर 10 मिलियन से ज्यादा फॉलोवर्स हैं और वो सब इंतजार में होते हैं कि फजा आप नया क्या करने वाले हैं क्योंकि ये पैसों को खर्च करने में कोई कसर नहीं छोड़ते क्या कभी आपने इमेजन किया है कि कैसे होगा रॉयल फैमली का सदे से होना उपर से दुबई जिसे शेहर में क्राउन प्रिंस होना तो आज हम आपको दुनिया के अमीर तरीन बच्चों में शुमार और दुबई की क्राउन प्रिंस का लाइफ इस्टेल बताए कि इनका नाम फजा नहीं बलके इनका निकनेम है, इनका पूरा नाम हम्दान बिन महमद बिन राशद अमक्दूम है ये दुबई की रायल फैमली के प्रिंस हैं दुबई में सबसे ज़्यदा अमीर इनका परिवार है तो जाहिर सी बात है ये पैसे खर्च करने से पहले ज़रा भी नहीं सोचते होंगे ये बाकी अमीर लोगों से काफी अलग है और डाउन टो अर्थ और पैशनेट इनसान है इनके कई तरह के पैशन है सबसे पहले इनको पोइम्स लिखना काफी पसंद है और कई बार इननों ने अपनी लिखी पोइम सोचल मीडिया पर अपलोड की है ये दुबई के एक्स्क्ल ओर रिडर होने के साथ-साथ इनके पासafa्वी बड़ी हौर्स कhando भी है इनके पास करोनों के कीमती ऑर्स मौझओ है इनको होस्राइडिंग में बें मिल चुका है इस होर्स राइडिंग टॉर्णमेन में इंट नेशनल लोगं पwarzकिपीट करते हैं ओड पोब्रोड के देते हैं जैसे कि स्कूबा डाइविंग और स्काय डाइविंग और इनके पास दोनों के प्रोफेशनल लाइसंस भी मौजूद है 2012 में इनों ने एक वेबसाइट भी डिल अप की थी ताकि आम लोग अपने मसले प्रिंस को बता सके और अब ये वेबसाइट एप्लिकेशन के रूप में में लाँच होने वाली है इस एप के थुरू आप दुबई में होटेल, रेस्टरांट और पुलीस को ढूंड सकते हैं साथ ही ऑनलाइन कमप्लेइन भी कर सकते हैं और ये कमप्लेइन सीधी फजा के पास पहुंचेगी और आपकी ये प्रॉब्लम फजा सीधी गवर्मेंट तक पहुंचा देंगी चले अब बात करते हैं इनकी कार कलेक्शन की इनकी कार कलेक्शन में लग भग दुनिया की हर लक्जिरियस कार माजूद है जैसे की रूल्स रॉयस, बुगाटी, लेंबागनी, बेंटले और फर्रारी जिनकी कीमत जानते जानते पूरी रात भी गुजर सकती है और इनकी केर टेकिंग में करोनों का खर्चा होता है लेंबागनी की सबसे एक्सपेंसिव कार लेंबागनी वैननी और रोडस्टर भी हैंके पास दुनिया बर में ऐसी बस नो ही कार्ज है और इनके लिए तो ये भी काफी नहीं था इसलिए इन्होंने अपनी कार्ज पर सोने की लेर भी चड़ा दी और जब रोड पर लोग कोई गोल्ड प्लेटिड कार देखते हैं तो समझ जाते हैं ये प्रिंस फजा जा रहे हैं दोस्तों इनसानों के शॉक तो अजीव होंगे ही जब उनके पास काफी ज्यादा पैसे आ जाएं वैसे ही फजा के भी अजीव शॉक है घोडों के इलावा इनको उट पालना भी पसंद है और इनके इस शॉक से हम इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं और हम आपको बता दे कि इनके पास एक दो करूर रुपे का उट भी मौजूद है वैसे ये एक उट नहीं उटनी है और इन्होंने इसे एक कॉंपेटिशन से खरीदा था जहां लोग दूर दूर से अपने उटों को दिखाने के लिए आते हैं उसमें ये उटनी इनको ज्यादा खूबसूरत लगी और शांदार लगी इसलिए इन्होंने उसे फॉरण खरी लिया बिना पैसों के परवा किये सिर्फ महंगे घोड़े और उट ही नहीं इन्हें फैलकन पंची का भी बहुत शाक है ये एक एगल की तरह का पंची होता है जो काफी तेज उड़ता है और इसी शाक के चलते ये दुनिया भर से कई महंगे फैलकन खरीते रहते हैं वैसे इस पंची से लगाओ सिर्फ इस प्रिंस को ही नहीं बलके दुबई और साओधी के सारे अमीर शेखों को होता है फजा इस तेज तरह फैलकन पंची को कई जगाओं से खरीते हैं और जो इन फैलकन को बेचता है उन्हें वो मूम आगे पैसे देते हैं दोस्तो फैलकन काफी ज़्यदा वफदार होते हैं और हमेशा अपने मालक के पास वापिस आ जाते हैं इसी वज़े से इस पंची को पालना इन्हें काफी पसंद है इन पंची की आँखें काफी तेज होती हैं और ये काफी तेज उड़ते हैं अगर बात की जए दुबई के शेखों की और शेरों की बात ना हो ये तो हो ही नहीं सकता शेरों को पालना जैसे शेखों का रिवाज बन चुका है लग बग हर घर में आपको शेर और चीते जैसे जानवर दिखेंगे फजा के पास कई शेर और टाइगर मौजूद है इनके पास एक फॉइट लॉयन भी है फजा को एक बार जखमी हिरन मिला जिसकी इन्होंने देख बाल की और पाला और ये हिरन अब बिल्कुल ठीक हो चुका है वैसे सिर्फ क्राउन प्रिंस ही नहीं आपको दुबई के हर शेख के घर में कीमती जानवर नज़ा आएंगे इसना ही नहीं यहां पर इतने अमीर लोग मौजूद है कि ये अपने घर में एक सौ एनिमल्स को नहीं बलके पूरा का पूरा चिडिया घर ही बनवा लेते हैं जी हाँ घर के अंदर एक जू जहां शेरों से लेकर जिराफ तक हर तरह के एनिमल्स आपको देखने को मिलेंगे और इतने सारे जानवरों के लिए इतना ही खयाल रखने वाले लोग भी हैं इन एनिमल्स के लिए लाखो रुपए खर्च होते हैं ताकि वो सही तरह से सर्वाइव कर सके दूस्तों अगर इनके घर की बात करें तो इनके पास शान और शौकत का खजाना है इनके पास एक दो नहीं बलके कई अलग अलग घर है आखिर होंगे क्यों नहीं ये दूबई के किंग के बेटे हैं और खुद भी होने वाले दूबई के किंग हैं दूस्तों आप फजा के अच्छाई का अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हैं कि इनके दोस्त वाटर जेटिंग कर रहे थे तब ही एक गलती की वज़ा से वो पानी में मरने ही वाले थे तो फजाने कुछना सोचते हुए सीधा पानी में गए और अपने दोस्त की जान बचाई ये वीडियो इंटरनेट पर काफी वाइरल हुआ इतना ही नहीं कुछ अरसा पहले इनकी गाड़ी पर एक चिडिया ने घांसला बना दिया जिसकी वज़े से उन्होंने कार चलाना बंद कर दी ताकि चिडिया अपने बच्चों का पालन पोशन कर सके सही तरीके से इस बात को सोशल मीडिया पर लोगों ने काफी पसंद किया और प्रिंस फजा के फैन हो गए इतनी दालत होने के बाद भी इनको पैसों का कोई घमर नहीं है ये एकसर गरीब बच्चों को काफी पैसे देते रहते हैं सिर्फ यही नहीं अगर आप दुबई जाएं और आपकी किस्मत में हो तो ये कई बार आपको रास्ते पर चलते हुए नजर आ जाएंगे ये कई बार लोकल फूट पॉइंट्स पर खाना खाते हैं ये पिर चाय पीते हैं और लोगों से बातें करते हैं कभी कभी तो ये अपनी गोल्ड प्लेटिल लेंबॉगनी को छोड़ कर दुबई के मैट्रों में सफर करते हैं इसलिए ताकि लोकल लोगों के राय जान सकें और वो कैसी लाइफ गुजार रहे हैं ने पता लगे अगर ये आपको किसी लोकल रेस्टराण में मिल जाते हैं तो ये शायद आपसे पूछें कि आपका दुबई आने का एक्सपिरियंस कैसा रहा और कई बार तो ये लोगों को रेस्टराण में ट्रीट भी देते हैं दोस्तो एक बार imagine करें कि इतने अमीर आदमे का बेस्ट फ्रेंड होना कैसा होगा दोस्तो इनका भी एक बेस्ट फ्रेंड है ये उमर में तो काफी चोटा है लेकिन इनकी बहुत बनती है आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि इनके बेस्ट फ्रेंड का दुनिया के अमीर बच्चों में नाम सिर्फ इस वज़ा से आता है कि कि वो दुबई के क्राउन प्रिंस का दोस्त है क्राउन प्रिंस फजादी शुदा हैं और इनके दो जुड़वा बच्चे हैं इनके जुड़वा बच्चों के जनम पर सल्मान खान ने बेने बधाई दी थी काम के साथ जिन्दगी को इंजॉई करना भी ये बखुबी जानते हैं और दुबई के क्राउन प्रिंस होने जैसे इतनी बड़ी जिम्हदारी होने के बावजूद भी ये अपने लिए समय निकाल ही लेते हैं और अपनी लाइफ को ये बहुत ही अच्छे तरीके से इंजॉई करते हैं तो दोस्तों आपको प्रिंस फजा की लाइफ वेसल वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करें जरूर बताएं